Hello friends, welcome to Archana creation. आज देखिए मैं आपके लिए फिर एक नया डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये हमारा केबल पैटर्न है और ये बिनाई आप किसी भी स्वेटर में डालिए। केबल पैटर्न तो ऑलरेडी हर स्वेटर में अच्छा लगता है, कार्डिगन में भी बना सकते हैं, जेंट्स में भी बहुत अच्छा लगता है और आप किड्स के स्वेटर में डालिए, उसमें भी डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लगेगा। ये बिनाई जो हमारा पड़ा हुआ है, ये एक बिनाई हमारा चौदह फंदों का है। तो इसमें जब भी आप फंदे डालिए तो चौदह के मल्टीपल में डालिए, प्लस दो दो फंदे, दो इस साइड पे और दो इस साइड पे मैंने एक्स्ट्रा रखे हुए हैं। और इसमें हमारे इस बिनाई को बनाई है मैंने इकतीस, बत्तीस बत्तीस फंदों से इस बिनाई को मैंने टोटल बत्तीस फंदों से बनाई हुई है। और इसमें जो बीच के फंदों का गैप है, ये अगर आप बढ़ाएँगे तो इसी के हिसाब से आपको इसका मेजरमेंट फंदों का ज़्यादा करना पड़ सकता है। मैंने यहाँ पे बीच में आठ फंदे उल्टे रखे हैं। अगर आप इसको बढ़ाना चाहें तो उसी हिसाब से आप अपने फंदों का मेजरमेंट करिए, वरना इतना डिस्टेंस भी बिनाई में देखिए अच्छा लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हमको ये केबल पैटर्न कैसे बनाना है। देखिए सबसे पहले जब इसको स्टार्ट करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे हमने उल्टे बिने, फिर एक, दो और तीन, तीन फंदे हमारे सीधे हो गए, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन सीधे। और यहाँ से अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ फंदे उल्टे। स्टार्टिंग में हमने उल्टे कम इसलिए करें क्योंकि हम हमें ये फंदे बिनाई के अगेंस्ट रखे हैं। बीच के फंदे हमारे आठ फंदे उल्टे रहेंगे और तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा और तीन फंदे फिर सीधे। इतने से हमारी तीन सात फंदों से हमारी केबल बनेगी और आठ फंदे हमें इसमें बीच में उल्टे रखने हैं। और लास्ट के पांच फंदे हमारे उल्टे हो गए। और जब हम उल्टी रो में आते हैं तो यहां से हमारे ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, सात, आठ, आठ फंदे हमें उल्टे बिनने हैं।
एक फंदा सीधा बिनना है। और सीधा हम जो फंदा बिन रहे हैं वो हमारा जो केबल जिसपे हमारी केबल बनेगी, तीन सीधे एक उल्टे। तो जो हमारा ये उल्टा है, इसको हमें परमानेंटली इधर से उल्टा बिनना है और इस साइड से हम सीधा बिनेंगे। तो ये वो वाला फंदा है जिसपे हमें केबल बनानी है, बाकी हमारे फंदे बीच के उल्टे चलेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे हमारे तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह फंदे उल्टे हो गए। तो चौदह उल्टे मीन्स आठ हमारे बीच के फंदे और तीन और तीन दोनों साइड के। ऐसे आप इधर से देखिए तो क्लियर समझ में आएगा। तीन और तीन हमारे ये सीधे फंदे हैं जिसपे हमें केबल बनानी है। ये फंदे उल्टे हो गए प्लस बीच के फंदे उल्टे हो गए। और जो इस केबल के जो बीच का फंदा है ये हम सीधा लेके बना रहे हैं, ये हम सीधा बना रहे हैं, बाकी के हमारे सारे फंदे उल्टे हैं। और लास्ट के हमारे ये फंदे फिर उल्टे हो जाएँगे। तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ, आठ फंदे हमारे उल्टे हो गए। अगेन जब हम इसमें सेकेंड रो पे आएँगे फिर हमको सारे फंदे वैसे ही बिनने हैं। सीधी सिलाई पे जो फंदा जैसा है वैसा बिनना है, उल्टे फंदे उल्टे और सीधे फंदे सीधे, यानी कि स्टार्टिंग के पाँच फंदे उल्टे, तीन सीधे, एक उल्टा, तीन सीधे, आठ उल्टे, आठ उल्टे के बाद फिर तीन सीधे, एक उल्टा, तीन सीधे और पाँच उल्टे। ये रो हमारी जैसे मैंने राइट साइड की फर्स्ट रो बनाई है वैसे बिननी है। और इसके बाद हमें इसी तरीके से उल्टी सिलाई जैसे हमने सेकंड उल्टी साइड से बनाई वैसे बनानी है। इसी तरीके से हमको ये हमारी उल्टी सिलाई इसमें एक दिख रही है, एक दो, इसी तरह हमें चार सिलाइयां मीन्स आठ रोज बिननी है। इसी तरीके से इसको हम पूरा आठ सिलाइयों तक बिनेंगे। जब हमारी यहाँ पे नीचे देखिए एक दो तीन चार, जब चौथी रो दिखेंगी एक दो हो गई है, इसमें दो और ऐसे ही बिननी है हमें, तब तक इसको हम ऐसे ही बिनेंगे।
ये देखिए अब हम सेवेंथ रो पे आ गए देखिए हमारी उल्टी अगर आप धारियाँ गिनते हैं तो एक, दो, तीन हो गई है, चौथी रो पे हम आए हैं तो यहाँ पे हमारा डिज़ाइन फिर से पड़ेगा। यानी कि हमारी बिनाई में आ, हमने फ़र्स्ट रो आपको बताई, सेकंड बताई, थर्ड रो और फिफ्थ रो हमारी जो होगी वो as it is row one की तरह होगी और फोर्थ और सिक्स रो जो है हमारी रो टू की तरह होगी, रॉन्ग साइड से रो टू की तरह होगी। इसके बाद सेवेंथ रो पे जब हम आते हैं तब यहाँ पे हमें चेंज करना होगा। अब देखिए यहाँ पे हमारे दो फंदे उल्टे हो गए, उनको पीछे ले गए। जो हमारे ये तीन फंदे उल्टे हैं और जो तीन फंदे हमारे सीधे हैं, तो जो हमारे उल्टे फंदे हैं इनको मैंने लेफ़्ट हैंड की सिलाई में पीछे से चढ़ा लिया और जो सीधे फंदे हैं उनको राइट हैंड की सिलाई पे लेके इस सिलाई पे ऐसे चढ़ा लिए। उनको अपनी साइड उल्टा ही बिनना है हमें, तो ये हमारे यहाँ पे अगेन एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच उल्टे हो गए। यानी कि जो हमारे सीधे फंदे थे वो उल्टे हो गए, ऊन पीछे ले गए और जो हमने फंदे ट्विस्ट कराए हैं, जो उल्टे फंदों हम पीछे लाए थे उनको हमें सीधा बिनना है। ये फंदा बीच वाला हमेशा एक जैसा चलता है, ये हमारा उल्टा रहेगा। और अब इन फंदों को तीन सीधे और तीन उल्टे फंदों को हमें ट्विस्ट कराना है। तो हम छह फंदे सिलाई से उतारते हैं, उल्टे फंदों को राइट हैंड की सिलाई पे लेते हैं और ये जो हमारे सीधे फंदे हैं इसको लेफ़्ट हैंड की सिलाई पे लिए ऐसे, और एक सिलाई पे लेने के बाद ये हमारे तीन सीधे हो जाएँगे, ऐसे तीन सीधे हो गए। और जो हमारे सीधे फंदे हैं ये यहाँ पे हमारे उल्टे हो जाएँगे, मगर फंदों की काउंटिंग सेम रहेगी कि आपको आठ उल्टे बीच में करने ही करने हैं, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। तीन पलटने के बाद दो आपके उल्टे हो गए, उनको इसी साइड पे रखने दिया। और अब इन तीन और तीन छह छह फंदों को हमें आपस में ट्विस्ट कराना है। तो ये तीन फंदे मैंने उल्टे वाले पीछे किए और सीधे वाले फंदे ऐसे लेके सिलाई पे पलटे।
ऐसे। और इन फंदों को हमें उल्टा बिनना है। एक, दो और ये तीन। उल्टे हो गए और ये तीन सीधे हो जाएँगे। फंदों की काउंटिंग सेम रहती है। तीन सीधे, एक उल्टे, तीन सीधे और बीच के आठ फंदे हमारे उल्टे। बस फंदों को जब आप ट्विस्ट कराते हैं, तब आपको इसमें चेंज करना पड़ता है। ये ऐसे हो गए और ये एक, दो और तीन फंदे हमारे इधर आ गए। तीन सीधे और फिर हमारे अगेन पाँच उल्टे हो जाएँगे। ये देखिए हमारे फंदे ये पलट के ऐसे आ गए, केबल जैसे आ गए। और ये हमें उल्टी रो हमें पूरी हम आ, हर सिलाई में हमारी उल्टी रो एक जैसी रहती है। और इसके बाद ये उल्टी रो हमारी ऐसे बनेगी। उसके बाद फिर हमें रो नंबर वन की तरीके से डिज़ाइन यहाँ पे स्टार्ट करना। जैसे मैंने रो नंबर वन पे फ़र्स्ट डिज़ाइन जो बताई वही उल्टे और सीधे एज it is इसको बिनना है हमें। पाँच उल्टे, तीन सीधे, एक उल्टा, फिर तीन सीधे और आठ उल्टे। पाँच उल्टे स्टार्टिंग में इसमें इसलिए रखे जाते हैं कि तीन फंदे हमारे साइड में वो पलट, पलटे जाते हैं, जो केबल के लिए हम ट्विस्ट कराते हैं वो पलटने हैं, इसलिए हमें तीन फंदे पाँच फंदे रखते हैं। दो फंदे तो हमारे बिनाई में एक्स्ट्रा है, मगर साइड में हमें दो फंदे ज़रूरत पड़ती है कि फिर अगर एकदम पास से केबल पलटी जाएगी तो वो अच्छी नहीं आएगी, पलटते भी नहीं बनेगा हमें और अच्छी भी नहीं लगती है। इसलिए स्टार्टिंग के दो फंदे और लास्ट के दो फंदे हमारे एक्स्ट्रा हैं। और यहीं पे इस सिलाई पे हमारा डिज़ाइन ये खत्म हो जाता है। इसके बाद फिर आपको यही इस सिलाई से फिर आपको वही बुनाई रिपीट करनी है जो हमने नीचे से स्टार्ट करी, उल्टे और सीधे फंदे की। देखिए केबल हमारी बनने पे ऐसे आती है, खूबसूरत सी आती है केबल। आ, ये बीच के जो डिस्टेंस है फंदों का, ये आप अपने हिसाब से बढ़ा और घटा सकते हैं, मगर जब भी आप बिनाई बनाइए तो स्टार्टिंग के दो फंदे उल्टे ज़रूर रखिए, वरना ये केबल एकदम साइड से टच होके आएगी और वो अच्छी नहीं लगेगी। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए और बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। Thank you.